हेलो एवरीवन, पिछले क्लास में हमने देखा था कूलाम का नियम। कूलाम का नियम केवल दो बिंदु आवेशों के मध्य बल निकालने के लिए यूज होता है। मान लो यदि बहुत सारे आवेश दे दिए हैं, उनके बीच हम लोगों को अगर बल निकालना है, बल का परिणामित्र निकालना है तो कैसे ज्ञात करेंगे। ठीक है, तो इसको देखने के लिए हमें क्या है, ये अध्यारोपण का सिद्धांत देखना पड़ेगा। सर अध्यारोपण के सिद्धांत के माध्यम से हम कई सारे अगर आवेश पर बहुत सारे अगर बल लग रहे हैं तो हम लोग वहाँ पे उसका परिणामित्र बल निकाल सकते हैं। ठीक है, तो अब अध्यारोपण के सिद्धांत के अनुसार कई आवेशों द्वारा आरोपित बल एक अकेले बिंदु के आरोपित बल के सदिश योगफल के बराबर होता है। मीन्स अगर बहुत सारे आवेश दिए हैं, जैसे कि यहाँ पे Q2, Q3, Q4, Q5 बहुत सारे आवेश दिए हैं, लेकिन एक अकेला बिंदु जो Q1 है, इसका जो योगफल होगा, इसका जो बल होगा, इन सब के योगफल के बराबर होगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। यहाँ पे एक ओरिजिन है। ठीक है, यहाँ से R1 दूरी पर एक बिंदु Q1 है, R2 दूरी पर एक बिंदु Q2 है और यहाँ से R3 दूरी पर एक बिंदु Q3 है। हाँ, अब यहाँ से हमें क्या है, बल निकालना है। तो इसका बल क्या हो जाएगा, ये F1 हो जाएगा। ठीक है, और इसका बल क्या हो जाएगा, F12 होगा, क्योंकि यहाँ पे आवेश 1 भी है 2 भी है। इसका में क्या है, केवल 1 है, तो यहाँ पे F1 होगा। और इसमें क्या हो जाएगा, 1 भी है आवेश और 3 भी है, तो इसमें कौन सा बल आएगा, F13 आ जाएगा। इस वैसे ही यहाँ पे जो दूरी होगा ये क्या हो जाएगा, R12 हो जाएगा। यहाँ का जो दूरी होगा वो क्या होगा, R13 हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए अब हम बल निकालते हैं। तो Q2 के द्वारा Q1 पर जो बल होगा, Q2 के कारण जो Q1 पर बल होगा वो होगा F12, ये F12 होगा ये वाला। तो वहाँ पे क्या होगा, 1/4 पाई एप्सिलॉन 0 Q1 Q2 upon इसका जो दूरी है R12, R12 का स्क्वायर हो जाएगा। वैसे ही Q3 द्वारा Q1 पर आरोपित बल क्या हो जाएगा, F13 1/4 pi epsilon 0 Q1 Q3 upon R13 का स्क्वायर हो जाएगा। और यहाँ पे सदिश क्या आएगा, R13 आ जाएगा। ठीक है, तो अब परिभाषा के, अध्यारोपण के परिभाषा के हिसाब से एक बिंदु पर आरोपित बल बाकी सभी बिंदुओं पर आरोपित बल के सदिश योगफल के बराबर होता है, तो इनका योग कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, F1 F12 F13 हो जाएगा। तो F1 equal to दोनों को ऐड कर दिए तो ये आ गया। ठीक है, अब मान लो यहाँ पे तो केवल तीन बिंदु है, Q1, Q2, Q3। अब मान लो उस कोई सा निकाय है उसमें बहुत सारे आवेश हैं और उस पर बहुत सारे बल लग रहे हैं, तो हम लोग यहाँ पे कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे Q1, Q2, Q3, Q up to Qn तक गया, ठीक है। यहाँ पे बल क्या है, F12, F13, F14 up to F1 तक गया, ठीक है। तो अध्यारोपण के सिद्धांत के अनुसार क्या हो जाएगा, इस F1 पर जो बल लगेगा इन सभी सदिशों, इन सभी बलों के योगफल के बराबर होगा, ठीक है। तो मान लो एक बिंदु Q1 है, उस पर हमें बल निकालना है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि बस इसी को लिए हैं, तो कोई सभी अगर Q3 भी लेंगे तो इस पर जो बल लगेगा बाकी सभी सदिशों के योगफल बल, सभी बलों के योगफल के बराबर होगा, ठीक है। तो अगर हम लोग को Q1 पर निकालेंगे तो यहाँ पे बल F1 हो जाएगा, ठीक है। तो 1/4 पाई एप्सिलॉन 0 तो क्या है, कॉमन है, और Q1 है तो यहाँ पे सब में Q1 Q1 भी कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ पे F1 equal to Q1 upon 4 pi epsilon 0 आ गया। और I equal to 2 summation n और QI R1 I हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। जहाँ पे I का वैल्यू यहाँ पे क्या है, अगर I है, मान लो यहाँ पे Q2 है, ठीक है, I equal to 2 है तो यहाँ पे Q2 हो जाएगा, यहाँ पे अगर 3 है तो Q3 हो जाएगा, ऐसे Q5 यहाँ पे 5 है तो यहाँ पे Q5 हो जाएगा। ऐसे ही Q1 तो कॉमन ही रहेगा, है ना, अलग अलग बल के लिए अलग अलग होता है। मान लो यहाँ पे F5 निकालना रहा था तो यहाँ पे 5 होता, यहाँ I की जगह और कुछ होता। तो ऐसे ही इसी तरह बिंदु आवेश Q2 पर लगने वाला बल, हाँ तो देखो अब यहाँ पे F2 है, ठीक है, तो यहाँ पे Q1 आ गया, यहाँ पे QI, यहाँ पे I equal to 2 means यहाँ पे Q2 नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे F2 बल लग रहा है, ठीक है। तो लेमडा यहाँ पे क्या है, रैखिक आवेश घनत्व है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे बल निकाल लेते हैं, तो बल क्या हो जाएगा, यहाँ पे लेमडा इक्वल टू क्या है, dQ upon dL है, तो dQ equal to क्या हो जाएगा, लेमडा इंटू dL हो जाएगा। तो यहाँ पे बल क्या होगा, 1/4 pi epsilon 0 dQ Q naught, क्योंकि यहाँ पे ये जो है Q naught हम लोगों को एक अवयव है जहाँ से r दूरी पर एक Q naught है। Q naught क्या है, उसको हम लोग टेस्ट चार्ज बोलते हैं, ठीक है। हम लोग को यहाँ पे टेस्ट चार्ज Q naught है, तो r दूरी पर एक बिंदु क्या है, Q naught है, जहाँ पे हम लोग को विद्युत मीन्स बल निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 1/4 pi epsilon 0 dQ Q naught R का स्क्वायर, ठीक है। तो हमें क्या है, ये जो है छोटा वर्क dF दिया है, ये छोटा है, ठीक है। तो इसको बड़ा करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसको इंटीग्रेशन करते हैं। तो इंटीग्रेशन करेंगे तो dF का क्या हो जाएगा, F हो जाएगा, ठीक है। और इधर क्या आएगा, इंटीग्रेशन L 1/4 pi epsilon 0। अब देखो dQ के जगह हम लोग क्या रख देंगे, lambda into dL, lambda into dL Q0 upon R square, ठीक है। अब Q0 और 4 पाई एप्सिलॉन 0 ये कॉमन है तो ये बाहर निकल जाएगा, लेमडा अपॉन are square. ये हम लोगों का क्या है, रैखिक आवेश डिस्ट्रीब्यूशन का, लीनियर charge distribution का फॉर्मूला है। ठीक, वैसे ही पृष्ठ आवेश घनत्व, कोई सा भी एक पृष्ठ दिया है, ठीक है, वहाँ पे एक अवयव रखा है, तो हम लोग को वहाँ पे बल ज्ञात करना है। तो पृष्ठ आवेश घनत्व को क्या से, रो से डिनोट करते हैं, और रो नहीं सिग्मा से, और सिग्मा इक्वल टू क्या होता है, dq upon ds। ठीक है, तो dq equal to क्या हो जाएगा, सिग्मा इंटू ds। तो यहाँ पे भी बल क्या आएगा, Q naught upon 4 pi epsilon 0 sigma upon r square आ जाएगा। वैसे ही आयतन आवेश घनत्व, कोई सा भी अगर आयतन है वहाँ पे एक अवयव रखा है, वहाँ से आर दूरी पर एक बिंदु Q not है, तो वहाँ पे हम लोगों को क्या निकालना है, आयतन आवेश घनत्व निकालना है। मीन्स यहाँ पे जो आवेश दिया है, यहाँ पे जो इसको टेस्ट चार्ज बोलते हैं, वहाँ पे हम लोगों को घनत्व निकालना है। ठीक है, तो इसको डिनोट करते हैं रो से, रो इक्वल टू हो जाएगा dq upon dV। हर जगह ऐसा हुआ है कि लीनियर है मीन्स dq upon dL, और अगर ये है पृष्ठ है, क्या है, सरफेस है, तो dq upon ds, और अगर वॉल्यूम है dq upon dV। ठीक है, चार्ज पर डेंसिटी, तो अब यहाँ पे बल क्या हो जाएगा, Q naught upon epsilon 0 rho into r, rho upon r square. ठीक है, तो इस प्रकार से हम लोग नोट्स में और अच्छे से एक्सप्लेनेशन है, आप लोग वहाँ पे नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं और देख सकते हैं। Thank you. आइए आप देखते हैं आवेशों का वितरण किस प्रकार होता है। आवेशों का वितरण तीन प्रकार से होता है, रैखिक आवेश वितरण, पृष्ठ आवेश वितरण और ये आयतन आवेश वितरण। ठीक है, means linear charge distribution, surface charge distribution और वॉल्यूम charge distribution. ठीक है, तो लीनियर charge distribution क्या होता है, देखो मान लो कोई सा एक लाइन दिया है, ठीक है, इसमें क्या है, plus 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 charge है, ठीक है, और इस पर कोई एक अवयव रखा है, ठीक है, और यहाँ इसको क्या है, लीनियर charge distribution को क्या से, लैम्डा से डिनोट करते हैं। लैम्डा क्या है, वहाँ का रैखिक आवेश घनत्व है, मीन्स लीनियर चार्ज डेंसिटी। ठीक है, तो लैम्डा इक्वल टू होता है dq upon dL, means.